लेटिस अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें बतरनाक केमिकल जिस तरह नईमबई की आबो हवा को प्रदूसित कर रहा है उससे वाद दिन दूर नहीं लगता जब दिल्ली की तरह नईमबई करों को भी मास्क पहन कर चलना पड़े दिन डलने के बाद वातवरण में तैरते एर पार्टिकल्स और बदबू फैलाती हमाएं इसका सबूत दे रही हैं कि मनपार MPCB अधिकारी नियंत्रण के नाम पर जो दावा कर रहे हैं वह दिखाने के सिवा कुछ भी नहीं है चोटा मिटर दे हैं यह तो इंडर्श्टिक में जाते हैं मॉंतिरिंग करते हैं तो उसमें हमें टेने के बरिभी नेड़ का लिमीट में नहीं है तुरंत समय में आता है बाद में हमारा दूसरा Ambient Air Monting Machines है और Continuous Air Monting Machines भी हमने कई-कई जगा लगे के इसमें नौन-माडिशी एरिया रेसिदेंचल एरिया उधर लगाया है उसमें Continuous Monting Station है तो Ambient क्या है आज का वो सब पब्लिक को किदर भी जाएगा देख सकता है यकीन नहीं आता है तो शहर के कुछ गटर नालों की हालत देख लीजिए यहां छोड़े जा रहे प्रदूसित पानी ने नालों को बदरंग बना दिया है ऐसे में जल जीव तो दूर घास और वनस्पतिया तक नहीं बची है बरते प्रदूशन का सबसे ज़्यादा इफेक्ट तुर्वे इस्टोर पाउने गाउं को पर खेर ने घंसोली रावालेम नेरूल के इस्टिवाजी नगर में दिख रहा है जहां लोग प्रदूसी थवाओं के कारण बीमारियों का शिकार हो रहे हैं बाइक सबारों की माना तो तुर्वे माफे और नेरूल हाईवे से गुजरते हुए उन्हें अकसर एयर पार्टिकल का आटायक और केमिकल की बदबु झेलना पड़ती है ताजुब यह है कि यह सब कुछ बदस्तूर जारी है लेकिन इसे रोकने वाला कोई नहीं है देखना होगा कि सवच्छ वरी को सिटी का पुरस्कार जीत चुकी नौइमबई महानगर पाली का और प्रदूश्टर नियंत्र मंडली से लेकर कौन सी गंभीरता दिखाते हैं यदि फिर भी नहीं चेते तो नौइमबई करों को भी दिल्ली वाला दिन देखने को मजबू पूर होना पड़ेगा विरूर रिपोर्ट टीवी वन इंडिया